नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ वेलफेयर की नई और फ्रेश वीडियो में। सभी केंद्रीय कर्मचारी और राज्य कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए चार बड़ी व अति महत्वपूर्ण खबरें ग्यारह जनवरी दो हज़ार उन्नीस की। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले सभी सरकारी कर्मचारी और पेंशन भोगियों की न्यूज़ से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में जो छोटा सा नन्हा सा बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि आपको मिलती रहे हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। दोस्तों दोस्तों हमारी पहली बड़ी खबर पुरानी पेंशन बहाली को लेकर है। पुरानी पेंशन बहाली राष्ट्रीय आंदोलन झारखंड। दोस्तों तेरह जनवरी 2019 को रांची में पेंशन अधिकार रैली का आयोजन किया जाएगा संत पाल उच्च विद्यालय मैदान रांची में। तो यहाँ पे सभी कर्मचारी और पेंशन भोगियों से आह्वान किया गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इस पेंशन अधिकार रैली में भाग लेकर इस रैली को सफल बनाएं। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों मित्रों के साथ में शेयर करें ताकि उनको भी इस रैली के बारे में पता चल सके और इस रैली में ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में भाग ले सके। वहीं दोस्तों हमारी अगली बड़ी खबर सभी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए है। साल में तीस दिनों का पेड लीव मिलता है केंद्र सरकार के अधीन काम करने वाले कर्मचारियों को। जी हाँ दोस्तों, साल में इतनी छुट्टियां लेना होगा अनिवार्य, जाने क्या होंगे नए नियम। केंद्र सरकार अपने अधीन काम करने वाले कर्मचारियों के लिए छुट्टियों के नियमों में बदलाव करने जा रही है। रिपोर्ट के अनुसार केंद्रीय कर्मचारियों को साल में बीस दिनों की कंपलसरी पेड लीव लेनी होगी, यानी कि बीस दिनों की ये छुट्टियां अनिवार्य रूप से कर्मचारियों को लेनी ही होगी। दरअसल कुछ केंद्रीय कर्मचारी अपनी छुट्टियों को इकट्ठा कर रिटायरमेंट के समय इसे भुना लेते थे। सरकार इस प्रथा को समाप्त करना चाहती है। सरकारी कर्मचारियों को हर साल अनिवार्य रूप से 20 दिनों का पेड लीव लेना ही होगा। सार्वजनिक क्षेत्र के कुछ बैंकों ने ऐसा करना शुरू भी कर दिया है, लेकिन यह पाया गया है कि कर्मचारी इन छुट्टियों का लाभ उठाने के बजाय वे अपने वीक ऑफ के साथ एक या दो दिनों की अतिरिक्त छुट्टियां लेकर एक लंबा वीकेंड प्लान बना लेते हैं। दरअसल नियमानुसार कर्मचारी अपनी सीएल जमा नहीं कर सकते हैं, जबकि पेड लीव 300 दिनों तक जमा किया जा सकता है। ऐसे में कर्मचारी पेड लीव को बचाकर रिटायरमेंट के समय उसका भुगतान ले लेते हैं। रिपोर्ट के अनुसार सरकार जल्द ही इससे संबंधित सर्कुलर जारी कर सकती है। नए नियमों के अनुसार साल में सिर्फ 10 पेड लीव को ही कैरी फॉरवर्ड किया जा सकेगा। इसके अलावा 20 पेड लीव लेना अनिवार्य होगा। दोस्तों हमारी अगली बड़ी खबर पुरानी पेंशन बहाली को लेकर है। मुकेश भास्कर विधायक विधानसभा क्षेत्र लाडून जिला नागौर राजस्थान से यह लेटर माननीय अशोक गहलोत जी मुख्यमंत्री राजस्थान सरकार जयपुर को भेजा गया है पुरानी पेंशन बहाली को लागू किए जाने के संदर्भ में। इसमें बताया गया है कि 1 जनवरी 2004 को प्रदेश में नवीन भर्तियों में राजकीय कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन नीति को समाप्त करके नवीन अंशदायी पेंशन योजना यानी एनपीएस को लागू कर दिया गया था। नवीन पेंशन नीति शेयर बाजार पर आधारित होने के कारण कर्मचारियों को सेवानिवृत्ति पर मिलने वाली निश्चित राशि की गारंटी नहीं देती है। इस योजना में मिलने वाली पेंशन फिक्स रहती है और इस पर कोई महंगाई भत्ता भी नहीं दिया जाता है और साथ में वेतन आयोग का लाभ भी इस पर नहीं दिया जाता है। और यहाँ पे कहा गया कि एनपीएस को ख़त्म करके पुरानी पेंशन व्यवस्था लागू किया जाए ताकि हमारे सभी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को इसका लाभ मिल सके। नहीं दोस्तों हमारी अगली बड़ी खबर, इस विभाग के ढाई लाख से अधिक कर्मचारियों को मिलने वाला है फायदा। जी हाँ दोस्तों, विभाग ने कमलेश चंद्र कमेटी की रिपोर्ट को स्वीकार कर लिया गया है।
लोकसभा चुनाव को देखते हुए केंद्र और राज्य सरकारें अपने अपने कर्मचारियों को सैलरी बढ़ाने में लगी हैं। केंद्रीय कर्मचारियों की मांग है कि उनकी न्यूनतम सैलरी को बढ़ाया जाए। उधर राज्य कर्मचारी अपने कर्मचारियों की सैलरी में इजाफा कर रही हैं। इस बीच सरकार ने ग्रामीण डाक सेवकों को यानी जीडीएस की श्रेणियों के लिए लिमिटेड ट्रांसफ़र सुविधा पर कमलेश चंद्र कमेटी की सिफारिशों को स्वीकार कर लिया है। इससे देश में मौजूदा ढाई लाख से ज़्यादा कर्मचारियों को फ़ायदा होगा। चलिए जानते हैं कि इससे किसे कितना फ़ायदा होगा। आपको बता दें कि पुरुष ग्रामीण डाक सेवक केवल एक बार ट्रांसफ़र ले सकते हैं, महिला डाक सेवक दो बार ट्रांसफ़र ले सकेगी। कर्मचारी अपने स्वयं के अनुरोध पर घर, गांव, चिकित्सा उपचार के लिए अनुशंसित स्थान पर अपनी पसंद के स्थान पर ट्रांसफ़र ले सकते हैं। नौकरी की न्यूनतम अवधि जीडीएस पद पर नियमित रूप से तीन साल की होनी चाहिए। जब तक कि ट्रांसफ़र के अनुरोध की पुष्टि नहीं हो जाती, यह अनिवार्य है कि कर्मचारियों को सभी सत्यापन, औपचारिकताओं, जाति शिक्षा और पुलिस सत्यापन रिपोर्ट आदि को पूरा करना चाहिए। ऐसे कर्मचारी जिनके खिलाफ कोई अनुशासनात्मक कार्रवाई, पुलिस केस या कोर्ट केस लंबित है, वे इस लाभ का आनंद नहीं ले पाएंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की चार बड़ी खबरें सभी केंद्रीय कर्मचारी, राज्य कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए। उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी जरूर आपके लिए यूजफुल रही होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों मित्रों के साथ में शेयर करें। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। आपका दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ रहे।